देखिए गंगा का रौध रूप देखने को मिल रहा है पटना साहिब में गंगा नदी जो है वो उफान पे है जलस्तर जो है वो खत्रे की निसान को पार कर चुका है वाटर लेवेल में वृध्धी जारी है निचले इलाकों में पानी घुस गया है पटना साहिब की तस्वी बहुत दिन से रढ़ हैं 50-70 बड़ा से रढ़ हैं तो आप लोग के दुकानों में पानी घुष है यह बताए कि कब से यह स्थिती है यह हो गया यह कपता के लंसम होने जाड़ा है अभी कमी नहीं आ रही है कमी थोड़ा सा आया है लिक उससे कोई फड़क नहीं पड़ती है घंगा नदीव फान पर है पूरा नीचला इलाका जलमगन हो पूरा इलाका इस तरह की परशानी हो रही है परशानी सामने आपको नजा आरह कर निकलना भी मुश्किल है और तब जल नीकासी हो इसके लिए कोई बेवस्था हैं यहां तो अभी कोई बेवस्ता नहीं किया ग है बसनी ही मतलब जलनी कहसे की कोई ब्यवस्ता नहीं है ना कोई अधिकारी कोई ब्वस्तानेहिं हुआ कॉष गया है वहां वह भरो से छोड़ दिया गया है कि पानी का अस्तर निकालने का कोई संभावन पानी निकलना चाहिए, संभावना यह होना चाहिए, सरकार से ही उम्यद है कि पानी को निकास के लिए प्रुकेश किया जाए, वेवस्का किया जाए, आपको कहीं जाना पड़ता होगा काम पे या कुछ समान वगर लाने तो बहुत दिकत हो बहुत ज्यादा, बहुत ज्याद लोग भूखे प्यासे हैं, बोल रहे हैं, आने जाने में परिसानी हो रहे हैं, हम काम पर नहीं जा पा रहे हैं, घरों में पानी चला गया है, लेकिन जलनी कासी की भी ब्यवस्था नहीं है, भगवान भरो से हम लोगों को छोड़ दिया गया नितिस कुमान इरिक्षन करने आये थे लेकिन पूल पर से इन इरिक्षन करके चले गए कोई अलिकारी भी जो हैं वो यहाँ पर नहीं आता है कि हम से कम नाव ब्यवस्ता की जाए हम लोगों को उचे अस्थानों पिले जाये यह स्थानी लोग मांग कर रहे हैं कैमरा परसन विशाल राय के साथ से शांकुमार एवीपी न्यूस पत्ना साहिब